हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी science classes में। उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे। हम लोगों ने सीरीज स्टार्ट की थी प्रैक्टिस की मार, इस बार सीटेट पार, उसके ऑलरेडी तीन जो है पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं। जिन भाइयों ने अभी तक वो तीन पार्ट नहीं देखे हैं वो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि अभी तो आपके जो सीटेट का एग्ज़ाम जुलाई में होने वाला था उसकी डेट भी आ चुकी है। तो जितनी ज़्यादा हो सके आप प्रैक्टिस क्वेश्चंस की करते रहें, क्योंकि आपने यदि प्रैक्टिस कर ली तो सीटेट के एग्ज़ाम्स में कह सकते हैं क्वेश्चन सॉल्व करने में आपकी भी दिक्कत आने वाली नहीं है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हुए क्वेश्चंस की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट गिवन कर रखा है, डैश उस विशिष्ट समय को कहा जाता है जब बच्चे उनके वातावरण में खास प्रकार से उद्दीपन के प्रति विशेष रूप से ग्रहणक्षम होते हैं। Dash represent a specific time when children are particularly susceptible to certain kinds of stimuli in the environment. अब यहाँ पे आपको बताना है कि वो कौन सा टाइम पीरियड है जब बच्चे जो है पूर्णतया कह सकते हैं चीज़ों में इन्वॉल्व रहते हैं और उनका जो है कह सीखने का जो अधिगम है वो बहुत ही अच्छे तरीके से देखने को उनमें मिलता है। तो सबसे पहली जब स्टेज की बात करते हैं तो पहली स्टेज है संवेदनशील अवधि। बिल्कुल, ये जो संवेदनशील अवधि है, सेंसिटिव पीरियड है, इस ड्यूरेशन में बच्चे के अंदर जो कह सकते हैं मोटो नर्व होती हैं वो एक्टिव होती हैं और इस ड्यूरेशन में बच्चा चाहे वो इन्वायरमेंट को लेकर के हो, वो चाहे फिर अपने घर की चीज़ों के साथ हो या फिर अपने माता-पिता के साथ मिल करके बहुत ही अच्छे तरीके से चीज़ों को सीख पाता है और उसके अधिगम में बहुत ही ज़्यादा जो है इम्प्रूवमेंट देखने को मिलता है। तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका सही है। अदर ऑप्शंस की बात करते हैं तो मुखर अवधि मतलब एक्सप्रेसिटी पीरियड। अब इसमें क्या होता है, बच्चा फ्लुएंटली चीज़ों को बोल करके बता पाता है, लेकिन उस हद तक जितना उसकी मोटो नर्व एक्टिव होती हैं फर्स्ट पीरियड में, उतना यहाँ पर उसमें चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। सी ऑप्शन की बात करते हैं प्लास्टिसिटी ड्यूरेशन मतलब नम्यता काल। अब इस ड्यूरेशन में क्या होता है, कुछ ऐसी चीज़ें जो ऑलरेडी उसके अंदर फिक्स रहती हैं, जिनमें वो सिर्फ क्या करता है, अब वो कुछ ना कुछ थोड़ा इम्प्रूवमेंट करना चाहता है, ना कि उसमें और भी ज़्यादा चीज़ें उसको गहनता से सोच पाए। तो ये भी ऑप्शन जो है गलत हो जाएगा। डी ऑप्शन गिवन कर रखा है मेंटल स्टगनेशन मतलब मानसिक अकर्मण्यता। अब इसका तो यहाँ पे कोई रोल ही नहीं होगा। यदि बच्चा मानसिक तनाव या फिर मानसिक तरीके से वो कुछ अकर्मण्यता फील कर रहा है तो इस ड्यूरेशन में बच्चे का अधिगम पूर्णतया कहीं ना कहीं हो नहीं पाएगा और वो कहीं ना कहीं उस अधिगम में पीछे छूट जाएगा। तो ये भी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए ही आपका एकदम सही है, जिस ड्यूरेशन में बच्चा जो है कह सकते हैं विशिष्ट ये समय होता है और इसमें बच्चा वातावरण के संपर्क में आकर के चीज़ों को बहुत ही अच्छे से समझ पाता है और सीख पाता है।
नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। अब क्वेश्चन नंबर दो जो यहाँ पर गिवन कर रखा है वो है अजर्शन और रीजन का। ये जो क्वेश्चंस हैं अजर्शन और रीजंस के, ये आजकल जब हम सीटेट या फिर अदर जो टीचिंग लाइन के एग्जाम्स हैं उनमें जो पेडागॉजिकल क्वेश्चन हैं वो इस पैटर्न पे बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन जितनी ज़्यादा हो सके उतनी आप प्रैक्टिस करिए, क्योंकि इनमें होता क्या है, एक तो आपको स्टेटमेंट गिवन कर रखा होगा, उस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग आपको सेटिस्फाइड करना है कि क्या रीज़न ये जो गिवन किया गया है वो सही है या फिर नहीं सही है। ये दोनों सही हैं और रीज़न करेक्ट है तो उसके अकॉर्डिंग आपको ऑप्शंस चेक करना रहता है। तो सबसे पहले यदि हम अजर्शन की बात करते हैं तो गिवन कर रखा है बच्चों के विकास की प्रगति को दूर दूसरे बच्चों से तुलना करके सही ढंग से, शुद्धता से, सटीकता से मापा जा सकता है। Comparison among children can very accurately assess a children's development progress. अब यहाँ पे ये कहने का मीन्स तो कह सकते हैं बिल्कुल, अब जो अजर्शन बताया गया है कि एक बच्चा दूसरे बच्चे के कंपैरिजन करके हम बता दें कि इसमें इतना आईक्यू लेवल है या फिर ये इतना चीज़ों के बारे में जानता है, वो सिर्फ इतना ही लेवल तक जान सकता है जितना वो दूसरा बच्चा जानता है। तो ये तो कहना बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि मेंटल एक्टिविटी अलग-अलग तरीके से बच्चे सोच पाते हैं, उनका आईक्यू लेवल अलग-अलग होता है, तो उसी तरीके से वो किसी भी कार्य को करने के प्रति अलग-अलग जागरूक भी होते हैं। तो अजर्शन तो यहाँ पर बिल्कुल गलत हो जाएगा। अब रीजन की बात करते हैं तो रीजन में क्या गिवन कर रखा है, विकास का स्वरूप वह अनुक्रमिक एक विकास की गति सभी बच्चों के लिए सार्वभौमिक रूप में समान होती है, सही विकल्प चुने। अब the pattern and sequence of development as well as the rates of development are the same for all children universally. अब यूनिवर्सली यहाँ पे बता दिया गया कि बच्चों में जो चेंजेस देखने को मिलते हैं या फिर उनमें बदलाव देखने को मिलते हैं या फिर उनमें डेवलपमेंट देखने को मिलते हैं वो समान रहते हैं। वो यूनिवर्सली ट्रुथ है कि सभी बच्चे एक जैसे जो है प्रोग्रेस करते हैं। तो ये तो बिल्कुल रीजन भी बिल्कुल, अब जो अजर्शन के अकॉर्डिंग ले लें या फिर रीजन में सिर्फ और सिर्फ रीजन में क्वेश्चन मतलब आंसर खोजने की कोशिश करें तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि आप ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि सभी बच्चे जो है एक तरीके से चीज़ों को सीखते हैं या फिर एक तरीके से उनमें डेवलपमेंट देखने को मिलता है। तो ये अजर्शन भी गलत है और आपका रीज़न भी गलत है। अब क्वेश्चन जब ऑप्शंस की बात करते हैं तो ए और आर दोनों सही हैं और आर सही व्याख्या करता है ए की, बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर दोनों गलत हैं। बी की बात करेंगे, ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर सही व्याख्या नहीं करता है, ए, ए भी गलत हो जाएगा। सी ऑप्शंस की बात करेंगे तो सी ऑप्शंस की बात करेंगे तो ए सही है लेकिन आर गलत है, नहीं दोनों गलत हैं। It means D he option आपका करेक्ट होगा, ए और आर दोनों गलत हैं, both A and B are false, बिल्कुल आपका डी ही ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा।
नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। अब क्वेश्चन नंबर तीन गिवन कर रखा है, बच्चों का द्वितीयक सामाजिकरण डैश की अवस्था में प्रारंभ हो जाता है जब वह स्कूल जैसे औपचारिक संस्थाओं में जाना शुरू कर देते हैं। अब यहाँ पे secondary socialization maps the period in dash when the child begins to attend formal institutional such as the school. अब यहाँ पे जो ब्लेवास्की साहब ने तीन स्टेजेस दी थी कि बच्चे इन इन स्टेजेस में अपने अधिगम को ग्रहण करते हैं, तो सबसे पहला बताया था उनका जो है प्राइमरी जो स्टेज होती है वो होती है आपकी फैमिली और आपका समाज। सेकेंडरी जो सोशलाइजेशन की स्टेज होती है वो होती है आपकी जब बच्चा विद्यालय जाता है, वहाँ पर बच्चों के साथ मिलकर के या फिर अध्यापक के जो है सहायता से चीज़ों को सीख पाता है और उन पे एक्टिविटी कर पाता है। तो यहाँ पे सेकेंड पीरियड की बात की गई है, इट मीन्स अब वो ड्यूरेशन आपको बतानी है कि किस ड्यूरेशन में बच्चा वो विद्यालय जाता है। तो सबसे पहला ऑप्शन है शैशवावस्था मतलब इन्फेंसी। अब ये तो ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि इन्फेंसी मतलब बच्चा जन्म के समय या फिर उसके एक दो महीने वो जो पीरियड होता है वो इन्फेंसी का ड्यूरेशन होता है। तो ये तो बिल्कुल गलत हो जाए, नहीं ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि इस ड्यूरेशन में बच्चा क्या जन्म लेते ही स्कूल भेज दोगे, तो ये तो गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है option number B early childhood. अब ये जब अर्ली चाइल्डहुड की बात करते हैं तो ये ऑलमोस्ट वही आपकी एज ड्यूरेशन मानी जाती है दो से लगा करके सात साल के बीच की। तो भी इस ड्यूरेशन में भी बच्चा जो है कह सकते हैं घर में खेलता है, फिर उसके बाद थोड़ा बहुत समाज में निकलता है, वहाँ पर चीज़ें खेलना कूदना स्टार्ट कर देता है, लेकिन अभी वो विद्यालय नहीं जाता है। तो ये हो जाती आपकी अर्ली चाइल्डहुड स्टेज, तो ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। सी ऑप्शन की बात करते हैं मिडल चाइल्डहुड मतलब माध्यमिक बाल्यावस्था। तो हाँ, इस ड्यूरेशन में बच्चा अब क्या है, वही अप्रॉक्सीमेटली देखा जाए तो छः से ग्यारह साल के बीच में इसको इन्वॉल्व किया जाता है। इस ड्यूरेशन में बच्चा क्या करता है, अपनी प्रारंभिक शिक्षा स्टार्ट कर देता है। बच्चा स्कूल जा कर के चीज़ों को बुक्स वगैरह या फिर टीचर के माध्यम से चीज़ें सीखना स्टार्ट कर देता है। तो यही ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, मिडल चाइल्डहुड। यदि हम डी ऑप्शन की बात करते हैं तो एडोलेसेंस, अब एडोलेसेंस तो किशोरावस्था हो जाएगी जो ग्यारह साल की बात हो जाएगी। ग्यारह साल के बाद जितनी भी मतलब कह सकते हैं जितना भी उसके अंदर सीखने की जो सारी चीज़ें होती है वो सब एडोलेसेंस में काउंट की जाती हैं। तो ये भी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। क्वेश्चन नंबर चार गिवन कर रखा है, किस चरण में बच्चे परिकल्पनात्मक कथनों पर काम कर पाते हैं, कथनों में तार्किक संबंध देख पाते हैं तथा अनुपात जैसी अमूर्त संरचनाओं को समझने में सक्षम होते हैं। In which stage can children work with hypothetical statements and explore logical relationship between statements and have the ability to cope with obstruction such as प्रोपोर्शनल्स। अब यहाँ पे क्या बताया गया है कि वो कौन सा जो है टाइम पीरियड है जब बच्चे जो है अपने हाइपोथेटिकल थिंकिंग से या फिर कह सकते हैं अमूर्त चिंतन या फिर उनकी जो कह सकते हैं ऐसी क्षमताएँ उनके अंदर आ जाएं कि अपने आप चीज़ों को सोच करके आप अपने तरीके से आंसर लिख सके, तो उस स्टेज को बताना है आपको। तो यदि आपने फर्स्ट पार्ट देखा होगा तो वहाँ पर हमने जीन पियाजे साहब की फोर्थ आई मीन चार स्टेजेस बताई थी जिसके माध्यम से बच्चे जो है अलग-अलग श्रेणियों में अधिगम को ग्रहण कर पाते हैं। तो सबसे पहली जो स्टेज थी वो थी सेंसरी मोटर स्टेज। अब इसमें क्या जीरो से लगा करके दो साल के लिए बच्चा होता है और इसमें उसकी सेंसरी मोटर नर्व जो है बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होती है, तो उसके माध्यम से ही बच्चा सीख पाता है। दूसरा था दो से लगा करके सात साल के बीच और इसको बताया था प्री ऑपरेशनल स्टेज। अब इसमें क्या है, ये जो चीज़ बनाई गई है या फिर जो चीज़ उसको ला करके दी गई है तो वो सिर्फ उसी की है और किसी का उस पर अधिकार नहीं है। ये सारी चीज़ें करना स्टार्ट कर देता है। थर्ड स्टेज थी आपकी सेवन से लगा करके ग्यारह साल के बीच, तो इसको कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज की बात की गई थी। इसमें चीज़ों को वो कंजर्व करना स्टार्ट कर देता है और वो क्या करता है सीक्वेंस से, मतलब किसी चीज़ को पैटर्न में लगाने के लिए दे दिया जाए तो वो उसको पैटर्न में लगा देता है, लेकिन वो इस हद तक नहीं समझ पाता है कि ये जो चीज़ है मतलब बड़ा एक कंटेनर है और एक छोटा कंटेनर है, लेकिन उसमें कोई भी चीज़ आप फिलफिल करते हो तो बराबर ही है, लेकिन उसको लगता है कंटेनर बड़ा है तो इसमें चीज़ भी ज़्यादा आएगी, तो इस तरीके की वो चीज़ें समझ नहीं पाता है। तो ये थी कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज। फिर लास्ट जो थी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, ये जो फोर्थ वाली, तो इसमें क्या करता है बच्चा अमूर्त चीज़ों के बारे में सोच पाता है, उसके जो हाइपोथेटिकल जो थिंकिंग्स होती है, लॉजिकल थिंकिंग्स होती है, वो एक दूसरे से रिलेशनशिप बना पाता है। इन सारी चीज़ों की जो है कह सकते हैं क्षमताएं उसके अंदर आ जाती हैं। तो ओवरऑल जितना स्टेटमेंट आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर जो डी है, मतलब फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की। निम्नलिखित में से कौन जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की आलोचना है? अब which of the following is a critic of Jean Piaget's theory of cognitive development. अब जैसे ही क्रिटिक की बात की जा रही या क्रिटिसिज्म की बात की जा रही तो सिर्फ दो ही ऐसे फिलोसोफर हुए, एक तो जीन पियाजे और लेवास्की। ये दोनों एक दूसरे की जो थ्योरी है उसको क्रिटिसाइज करते हैं, क्योंकि जो जीन पियाजे साहब हैं इनका मानना था कि बच्चे जो है कह सकते हैं एकदम खाली बर्तन होते हैं जब जन्म लेते हैं, उनके अंदर कुछ भी नहीं होता है। वो जब समाज में या फिर उनका जब जन्म होता है तब वो आकर के एक्टिविटीज़ के थ्रू एक्टिव होकर के सारी चीज़ों को सीख पाते हैं। तो यहाँ पे यदि लेवास्की साहब की कोई भी बात की गई हो वही ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। सबसे पहले ऑप्शन की बात करते हैं ए, बच्चों का विकास उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ पर निर्भर होता है। Development of children is depends on their socio cultural context. अब पहला ही ऑप्शन जैसे आप रीड करते हैं आपको पता चल जाएगा, तो ये तो किसने कहा था, लेवास्की साहब ने। तो इट मीन्स यदि ये लेवास्की साहब ने कहा था तो अब ये जीन पियाजे के अकॉर्डिंग ये क्या हो जाएगा, क्रिटिसाइज कर देंगे इसको, तो यही ऑप्शन आपका एकदम सही हो जाएगा। अदर ऑप्शन की बात करते हैं बी, बच्चे सक्रिय प्राणी है, मतलब चिल्ड्रंस आर एक्टिव बींग्स। मतलब ये तो जीन पियाजे साहब ने कहा था कि बच्चे पैसिवली होकर आते हैं और एक्टिव होकर के चीज़ों को सीख पाते हैं, तो ये जीन पियाजे साहब ने कहा था, तो ये उनके अनुसार हो जाएगा। सी ऑप्शन है children's thinking is quantitatively different from that of adults. बच्चों की जो सोच होती है वयस्कों के सोच से गुणात्मक से भिन्न होती है, मतलब मल्टीपल टाइम सोचते हैं। अब ऐसा नहीं है कि जो एडल्ट सोचते हैं वही बच्चे सोचते हों, वो उनके अलग-अलग तरीके जो है हो सकते हैं एक ही टॉपिक के। तो ये भी जीन पियाजे साहब ने ही कहा था कि जितना भी मल्टीपल टाइम्स बच्चे एक चीज़ के बारे में सोच पाएंगे उनके अधिगम में उतना ही इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो जाएगा। डी की बात करते हैं, development of children takes place by the their acting upon the environment. बच्चों का विकास वातावरण के साथ अंतःक्रिया करके होता है। बिल्कुल जीन पियाजे के अकॉर्डिंग क्या बच्चे जो है कह सकते हैं उनको एनवायरनमेंट में ले जाइए, वहाँ पर चीज़ों को दिखाइए, विजुअलाइज करिए, उस पर वो एक्टिविटी करें, देन सीख पाते हैं। तो ये भी स्टेटमेंट जीन पियाजे साहब के अकॉर्डिंग है। तो बी सी डी ये जीन पियाजे के अकॉर्डिंग है और ये जो ऑप्शन है वही लेवास्की के अनुसार है, तो ए ऑप्शन ही आपका एकदम सही रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की। जीन पियाजे और लेवास्की ने सीखने की समझ को डैश प्रक्रिया में स्थानांतरित किया है। अब यहाँ पे Jean Piaget and Vygotsky have shifted the understanding of learning as a dash process to a dash process. अब यहाँ पे बताया क्या गया है, जीन पियाजे और लेवास्की के अनुसार बच्चे को किस किस कैटेगरी में इन्वॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमने अभी बताया कि जो जीन पियाजे साहब हैं वो कहते हैं कि जब बच्चा जन्म लेता है तो वो पैसिव होता है, लेकिन लेवास्की साहब कहते हैं कि जब बच्चा जन्म लेता है तो वो एक्टिव होता है। तो वही दोनों जो है ऑप्शंस यहाँ पर सही होंगे। तो सबसे पहले मैं यदि बात करें तो सक्रिय और निष्क्रिय मतलब एक्टिव एंड पैसिव, तो जीन पियाजे के अनुसार एक्टिव नहीं होते हैं, पैसिव होते हैं, तो पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा।
सी बी ऑप्शन की बात करेंगे, निष्क्रिय एंड सक्रिय, पैसिव एंड एक्टिव। बिल्कुल जीन पियाजे के अकॉर्डिंग बच्चे पैसिव होते हैं और लेवास्की के अनुसार बच्चे एक्टिव होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी ही आपका जो है यहाँ पे जो फिल इन द ब्लैंक्स है उसके अकॉर्डिंग अप्रोप्रिएट सही रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। तो क्वेश्चन नंबर सात, लेवास्की के अनुसार सीखने का आधार क्या होता है? According to Vygotsky the basis of learning. जैसे ही इतना कंटेंट आपको लेवास्की साहब के बारे में पता चल गया है तो आप जैसे ही ऑप्शंस को रीड करेंगे और ऐसी क्वेश्चन यदि पूछा है तो तुरंत आप उसका आंसर दे सकते हैं, क्योंकि लेवास्की किसकी बात करते हैं? Social interaction, social I mean cultural चीज़ों के बारे में, चीज़ें बच्चों चीज़ें बच्चे जो है समाज के संपर्क में आकर के ही सीख पाते हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन है सोशल इंटरेक्शन। बिल्कुल पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा कि अकॉर्डिंग टू लेवास्की बच्चे जो है सोशल इंटरेक्शन करके ही चीज़ों को सीख पाते हैं। अदर ऑप्शंस की बात करते हैं, रीइंफोर्समेंट, बच्चों पर बार बार उनको कह सकते हैं पुनर्बल डालना, बार बार उनको कहते हैं कि ये करना है बेटा, ये नहीं करना है, ये करना है, ये नहीं, तो ये इन सारे से बच्चे क्या हो जाते हैं, डिप्रेशन में पहुंच जाते हैं। तो ये अधिगम में बहुत बड़ी जो है बाधा उत्पन्न करते हैं। ड्रिल एंड प्रैक्टिस, अब ये जो ड्रिल वर्ड है ये बिल्कुल अधिगम में जो है नेगेटिवली वर्क करता है, तो ये देखते ही ऑप्शन एकदम एलिमिनेट हो जाएगा। डी ऑप्शन की बात करेंगे, change in the structure of schema. अब ये जो स्कीमा वर्ड है ये तो जीन पियाजे साहब ने बताया था कि बच्चे कैसे जो है जो भी जानकारी है उसको एज आ कह सकते हैं सीक्वेंस में अपने माइंड में स्टोर कर लेते हैं और फिर उनको स्टेप बाय स्टेप वर्क करते हैं। तो वो स्कीमा में कैसे चेंजेस लाते हैं कि कैसे एक कोई आर्टिकल है उसके प्रति जब बच्चे जो है फर्स्ट स्टेज में होते हैं उसके प्रति उनकी तब वैसी सोच रहती है, फिर जब वो बड़े होते हैं थोड़ा तो उसके प्रति उनका बिहेवियर या फिर उनका जो तरीका होता है वो चेंज हो जाता है। तो इस तरीके से वो उसमें क्या करते रहते हैं, कह सकते हैं चेंजेस लाते रहते हैं। तो ये भी आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो ए ऑप्शन ही एकदम सही है कि अकॉर्डिंग टू लेवास्की जो है सोशल इंटरेक्शन करके ही बच्चे बेहतर तरीके से चीज़ों को सीख पाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। तो क्वेश्चन नंबर आठ गिवन कर रखा है, लॉरेंस कोलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के किस स्तर पर व्यक्ति विश्वास रखते हैं कि समाज को अपने नियमों में समय के साथ बदलाव करने की जरूरत है। At which stage of Lawrence Kohlberg's moral development theory do individuals believe that society needs to update the rules over time? अब जब हम बात करते हैं लॉरेंस कोलबर्ग साहब की, तो इन्होंने जो कह सकते हैं मोरल डेवलपमेंट की जो थ्योरी रिप्रेजेंट कर की थी उसके अकॉर्डिंग बताया था कि कैसे जो है वो एक दुविधा में फंस जाते हैं और उस दुविधा में सही गलत क्या होता है उस पर निर्णय लेना एक इंसान के लिए बहुत ही कह सकते हैं कठिन बात होती है। लेकिन अब निर्णय तो आप ही को लेना है, अब वो निर्णय किस फेवर में जाएगा वो आपको डिसाइड करना है। तो इस तरीके से उनके अकॉर्डिंग जो स्टेजेस हैं तो किस स्टेज पे इंसान को चाहिए कि अपने जो रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उसमें जो है चेंजेस ला सके, जिससे क्या हो वो सही और गलत का जो है अच्छे से पहचान कर पाए। तो ऑप्शन पहला गिवन कर रखा है ओबिडियंस एंड पनिशमेंट ओरिएंटेशन। एक ऐसे स्टेज जब बच्चे पर क्या है, एक कह सकते हैं आज्ञा पालन का जो है एक प्रेशर डाल दिया जाए, उससे कहा जाए कि बेटा यदि तुम ऐसा नहीं करोगे तो तुम्हें पनिशमेंट मिलेगा या फिर तुम्हें प्रताड़ित किया जाएगा, ये सारी चीज़ें जो है चीज़ें बताई जाए। तो बिल्कुल इस स्टेज में बच्चे के अंदर कहीं ना कहीं उसको पनिशमेंट ना दे करके उसे समझाया जाए, उसको सही गलत का जो है रास्ता दिखाया जाए, जिससे वो जो उसके बारे में गलत इन्फॉर्मेशन मिली है उस पर वो सही से चिंतन कर सके और अपने अधिगम में जो है सॉल्यूशंस निकाल सके। तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका सही हो जाएगा। बी की बात करते हैं good boy good girl orientation, मतलब अच्छा लड़का अच्छा लड़की अभिविन्यास। अब ये तो स्टेज वो होती है जिसमें बच्चा अपने आप को मेंटेन करके रखता है और वो एक दूसरे से कह सकते हैं कंपटीशन जैसी भावना है उसके अंदर भी आ जाती है, क्योंकि वो चाहता है कि मैं सबके नज़रों में सबसे अच्छा लड़का बन करके दिखाऊं, और चाहे लड़की हो तो वो हमेशा चाहती है कि मैं सबके नज़रों में जो है अच्छी लड़की बनकर दिखाऊं। तो ये कहीं ना कहीं स्टेजेस नहीं हो पाई। नेक्स्ट बी की बात, सी की बात करते हैं सोशल ऑर्डर मेंटेनिंग ओरिएंटेशन। तो यहाँ पर भी बच्चा क्या करता है, जो सामाजिक रूल रेगुलेशंस होते हैं या समाज के संपर्क में आकर के अपने अधिगम को इम्प्रूवमेंट ही कर पाता है, उसमें कहीं ना कहीं अधिगम में देखने को मिलेगा कि वो बहुत अच्छे से डेवलपमेंट कर पा रहा है। तो ये भी कहीं ना कहीं पॉजिटिव ही बात की गई है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन, अब समाज के संपर्क में आकर के बच्चा क्या करता है, चीज़ों को सीख पाता है आराम से, जैसे लेवास्की साहब ने भी बताया, तो ये भी क्या है, पॉजिटिव ही बात है। सिर्फ पहला ऑप्शन है जहां पर बच्चे को कहीं ना कहीं एकदम कह सकते हैं फ्री रखना चाहिए, वो अपने नियमों में अपने जो है जो रूल्स वगैरह हैं उनमें सुधार कर पाए, जिससे वो सही गलत को आसानी से पहचान सके। तो पहले ही ऑप्शन में करेक्शन करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन गिवन कर रखा है, हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा बुद्धि के प्रकार और अंतःस्थिति अनुपालन संभावना के अनुसार सही है। Which of the following is a correctly matched pair of the type of intelligence and the end statement possibilities as per theory of Howard Gardner. अब हावर्ड गार्डनर साहब के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो चार ऑप्शंस गिवन है, इसमें वो ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है जहाँ पर बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटीज़ करता हो और ज़्यादा से ज़्यादा कह सकते हैं उसमें डेवलपमेंट प्लस उसके साथ साथ आईक्यू लेवल ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई पड़े, उस ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो वो कौन सा माध्यम हो सकता है? तो सबसे पहले ऑप्शंस की बात करते हैं, बुद्धि का प्रकार, भाषिक अंतःस्थित अनुपालन संभावना लेखापाल, intelligence logic mathematical end state possibility account. बिल्कुल ये फर्स्ट ऑप्शन में बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा तरीके से चीज़ों को लॉजिकली रिप्रेजेंट कर पा रहा है, चीज़ों को सोच पा रहा है, कोई पजल वगैरह है वो सॉल्व कर पा रहा है, मैथमेटिकली कुछ कह सकते हैं इक्वेशंस वगैरह है उनको सॉल्व कर पा रहा है। उसके साथ साथ वो अदर एक्टिविटीज़ में जितना हो सके वो इन्वॉल्व है। इट मीन्स उसमें बहुत ही ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेंगे, उसका आईक्यू लेवल भी कह सकते हैं कि एक स्तर से ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो पहला ही ऑप्शन आपका सही है। अदर ऑप्शंस की बात करते हैं, पढ़ लेते हैं। Intelligence special end state possibility athlete. अब एथलीट की जब हम बात करते हैं तो एथलीट में एक स्पेशल कह सकते हैं खूबी होती, स्किल्स होती है, वो भी सिर्फ एक ही, वो रनिंग कर सकता है या फिर कह सकते हैं वो अदर कोई प्लेइंग गेम कर रहा है तो वो सिर्फ उसमें ही मन लगाएगा, उसमें कुछ मेंटल एक्टिविटी जो होती है वो ज़्यादा नहीं हो पाती, तो उससे उसका आईक्यू लेवल पे ज़्यादा जो डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पे क्या होंगी चीज़ें जो है लिमिटेड होंगी, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, क्योंकि हावर्ड गार्डनर साहब तो बच्चे के आईक्यू लेवल पे बात करते हैं कि कैसे उसमें जो आईक्यू लेवल ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ कर पाए। सी ऑप्शन की बात करते हैं, intelligence linguistic end state possibility navigator, बुद्धि का प्रकाश, शारीरिक गति, संवेदनात्मक अंतःस्थित अनुपालन संभावना गायक। अब जब गायक की बात करते हैं तो गायक में भी कह सकते हैं एक स्पेशल स्किल होती है, सिर्फ कह सकते हैं उसके पास एक कंटेंट दे दिया गया जिस पर वो गाना वगैरह कंपोज करना चाहता तो वो उसी पर सिर्फ वर्क कर पाता है, ना कि उसके जो आईक्यू लेवल पे कुछ ज़्यादा चेंज जो चेंजेस हैं वो देखने को नहीं मिलते। यहाँ पे भी कह सकते हैं लिमिटेड ही उसकी आईक्यू लेवल की कंपैरिजन किया जा सकता है। डी की बात करते हैं तो intelligence interpersonal end state possibility dancer, तो बुद्धि का प्रकार प्राकृतिक अंतः अनुपालन संभावना है शिक्षक। अब इसमें क्या है, जो डांसर होते हैं, डांसर्स होते हैं, उनमें क्या होता है, एक स्पेशल ही कह सकते हैं स्किल होती है, उसके अलावा वो और ज़्यादा बाहरी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होते हैं। और जब वो बाहरी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होते हैं तो उनके अंदर जो वो स्टेप्स सिखाते हैं बस उन्हीं पर उनका कह सकते हैं आईक्यू लेवल थोड़ा बहुत ग्रोथ करता है, ना कि ज़्यादा। तो यहाँ पे भी कह सकते हैं लिमिटेड ही रिसोर्सेज हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है, जहाँ पर बच्चा कह सकते हैं लॉजिकल तरीके से, मैथमेटिकल तरीके से वो चीज़ों में लगा हुआ है, अकाउंट्स वगैरह प्रिपेयर कर रहा है, तो उसमें बच्चे के आईक्यू लेवल में बहुत ही ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेगी। उसकी इंटरपर्सनल जो कह सकते हैं एक्टिविटीज़ हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व होती हुई मिलेंगी। तो ऑप्शन ए ही आपका एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। बाल केंद्रित शिक्षा में शिक्षक, अब in a child centred education the teacher, अब एक ऐसी शिक्षा जिसमें बच्चे पूर्णतया एजुकेशन में परिणत हो और उसमें एक टीचर का क्या रोल हो सकता है आपको वो बताना है। तो सबसे पहले ऑप्शन की बात करते हैं, तो पहले ऑप्शन गिवन कर रखा है निर्देश देता है तथा विद्यार्थी अंधवत अनुसरण करते हैं, गिव्स डायरेक्शन वाइल द मतलब लर्नर्स फॉलो ब्लाइंडली। अब ऐसा कोई टॉपिक जो टीचर के द्वारा बताया जा रहा है, बच्चे उस पर पूर्णतया आंखें बंद करके उसको मान लेते हो कि नहीं सर जो बता रहे हैं वो एकदम सही है, तो ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। क्योंकि अब इससे क्या है, अब टॉपिक गलत पढ़ाया जा रहा है तो आपको गलत इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो आपको गलत ही अधिगम प्राप्त होगा। तो इस तरीके से ये तो बिल्कुल गलत ऑप्शन हो जाएगा। बी की बात करते हैं, understand the child and the process of learning in a social constructivist manners. हाँ बिल्कुल, बच्चों व सीखने की प्रक्रिया को सामाजिक रचनावादी रूप में देखता है। बिल्कुल उसे ये देखना है कि बच्चे कैसे जो है सामाजिक रचनावादी के रूप में जो है कार्यरत हैं, उनमें क्या-क्या समस्याएं आ रही हैं और उनका जो है कैसे और किस तरीके से जो है निस्तारण कर उनको उसका निस्तारण करके उसका सॉल्यूशन बताना है। तो ऑप्शन नंबर बी ही आपका एकदम सही हो जाएगा। यदि सी की बात करेंगे, एक कठोर व मानकीकृत पाठ्यचर्या तय करना, मतलब यहाँ पे जो रिज्ड और स्टैंडर्ड, ठीक है, ये दोनों जो टर्म्स होते हैं ये अधिगम में कभी भी पॉजिटिव वर्क नहीं कर सकते। तो ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम गलत हो जाएगा। नेक्स्ट डी ऑप्शंस की बात करते हैं तो uses assessment to rank the students, आकलन को इस्तेमाल करने के लिए विद्यार्थियों को श्रेणियों में बांटना, अब बच्चों को सेग्रीगेट करना, बच्चों को अलग-अलग ग्रुप में डिवाइड करना, ये कहीं ना कहीं अधिगम के जो है कह सकते हैं अच्छे तरीके नहीं होते। इससे बच्चों के अंदर हीन भावनाएं जागृत हो जाती हैं। बच्चे पूर्ण रूप से कह सकते हैं जो एक कह सकते हैं प्रणाली है समावेशी शिक्षा, तो वो कहीं ना कहीं पूर्णतया नहीं हो पाती है। तो ऑप्शन नंबर डी भी आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी ही है जहां पर बच्चे की समझ या उसकी जो प्रॉब्लम्स है उनको सीख करके टीचर को क्या चाहिए उसका जो है निस्तारण किया जाए, उसके अकॉर्डिंग यदि एक माध्यम उसको नहीं सही आ रहा तो दूसरे माध्यम से उसको बताया जाए। तो ये रहे आपके जो है सीडीपी के मोस्ट 10 एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपको जो करवाए गए। मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं कि आगामी जो परीक्षा है उसमें आपको एज इट इज कुछ क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, नाइदर देन कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनकी लैंग्वेज ऐसे ही आपको देखने को मिल सकती है। तो चैनल यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस, इस सीरीज़ के आगे जितने भी पार्ट्स हैं वो आपको इसी चैनल पर मिलते रहेंगे। दोस्तों को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करवाते रहिए। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।